आप अपने बारे में कुछ ना बोलो, अच्छे करम करते रहो, वही आपका परीचे देंगे। जिसकी नीती अच्छी होगी, उसकी हमेशा उन्नती होगी। मैं स्रेस्ट हूँ, ये आत्मे विश्वास है, लेकिन सिर्फ मैं ही स्रेस्ट हूँ, ये अहनकार है। लोग चाते हैं कि आप बहतर करें, लेकिन ये भी सत्य है, कि वो कभी नहीं चाते कि उनसे बहतर करें। दो हातों से हम पचास लोगों को नहीं मार सकते, पर दो हात जोड़कर हम करोडों लोगों का दिल जीत सकते हैं। कोई भी वियक्ति तुम्हारे पास तीन कारणों से आता है, भाव से, आभाव से, प्रभाव से, यदि भाव से आया है, तो उसे प्रेम दो, आभाव में आया है, तो मदद करो, और यदि प्रभाव में आया है, तो प्रसन्न हो जाओ के परमात्मा ने तुम्हें एतनी शमिता दी है नेत्रे केवल द्रिस्टी प्रदान करते हैं परंतु हम कहां क्या देखते हैं ये हमारे मन की भावना पर निर्भर है मन का खोट कुए के पानी की तरहा होता है जितना भी निकाल लो खत्म नहीं होता जीवन में जो बात खाली पेट और खाली जेप सिखाती है वो बात क कोई यूनिवसिटी या शिक्षक भी नहीं सिखा सकते कभी किसी को खुश करने का मौका मिले तो छोड़ना मत है दोस्त बड़े नसीव वाले होते हैं जो किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट दे पाते हैं कितना अजीब है ना 84 लाग जीवों में एक मानव ही धन कमाता है ले जीत वास्तव में क्या है वो तो अपने मालिक द्वारा दी गई तकलीफ की वज़े से ही दोड़ता है इसलिए यदि आपके जीवन में कभी कोई तकलीफ आये तो समझ लेना कि आपका मालिक आपको जीताना चाहता है जहां से हमारा स्वार्थ समाप्थ होती है वहीं से हमा एक कुछ न कुछ जानता है रिष्टों की सिलाई अगर भावनाओं से हुई है तो तूटना मुश्किल है और अगर स्वार्च से हुई है तो टिकना मुश्किल है अगर लोग आपकी अच्छाई को आपकी कमजोरी समझने लगते हैं तो ये उनकी समस्या है, आपकी नहीं, आप आइना हो, आइना बने रहो, फिक्र वो करें, जिनकी शकले खराब है, शर्धा जान देती है, नम्रता मान देती है, और योग्यता स्थान देती है, पर तीनों मिल जाये तो व्यक्ति को हर जगा सम्मान देती है.